अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ आइसक्रीम की बहुत ही अमेजिंग रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जिसे घर पर बनाना बहुत ही आसान है और इसका टेस्ट एग्जैक्ट वैसे ही होता है जिस तरीके से हम मार्केट में आइसक्रीम खाते हैं या फिर शादियों में आइसक्रीम खाते हैं, तो एग्जैक्ट वही टेस्ट के साथ। और ये जो आप ट्राई करेंगे ना तो हर कोई आपसे बार बार डिमांड करेगा इस आइसक्रीम की। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो custard ice cream बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बर्तन में डालेंगे एक कप दूध। यहाँ पे मैंने 250 एम एल दूध लिया है। एक कप दूध डालने के बाद अब हम यहाँ पे दूध को बॉईल होने के लिए रख देंगे। जब तक दूध हमारा बॉईल हो रहा है तब तक दूसरी तरफ एक कटोरी में हम पाँच से छः बड़े चम्मच दूध ले लेंगे। और यहाँ पे जो दूध हम लेंगे वो रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए, यानी कि ठंडा होना चाहिए। गर्म दूध नहीं लेना है, वरना लम्स पड़ सकते हैं, यानी गुठलियाँ बन सकती हैं। तो ठंडे दूध में हम दो बड़े चम्मच डाल देंगे कस्टर्ड पाउडर, और कस्टर्ड पाउडर डालने के बाद हमें अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है। मैंने यहाँ पे वेनिला कस्टर्ड पाउडर का यूज़ किया है, आप चाहिए तो स्ट्रॉबेरी कस्टर्ड पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल स्मूथ सा घोल हमारा हो गया है रेडी। और जब तक यहाँ पे दूसरी तरफ हमारा दूध जो है वो भी बॉईल हो चुका है। तो अब फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है और लो फ्लेम करने के बाद इसमें हम डालेंगे आधा कप शक्कर। एक कप दूध डाला है हमने, आधा कप शक्कर डाल देंगे। और अब शक्कर को दूध में मिक्स करते हुए दूध को तब तक पकाएंगे जब तक शक्कर जो है इसमें डिज़ोल्व नहीं हो जाती, यानी पूरी तरीके से घुल नहीं जाती, तब तक हमें यहाँ पे दूध को पकाना है। तो बस दो से तीन मिनट के लिए यहाँ पे हमने दूध को पका लिया है। अब इसमें हम डालेंगे कस्टर्ड का घोल। ये जो हमने घोल रेडी किया था, तो एक बार दोबारा से चला लेना है, क्योंकि थोड़ी देर इसे रखते हैं तो नीचे कस्टर्ड पाउडर जो है वो जमा हो जाता है। तो इसे दोबारा से अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब हम एक हाथ से यहाँ पे कस्टर्ड का घोल डालते रहेंगे और दूसरे हाथ से लगातार चलाते रहेंगे। इस पॉइंट पर हमें बिल्कुल भी चलाना बंद नहीं करना है, लगातार चलाते रहना है, वरना इसमें लम्स पड़ सकते हैं, यानी गुठलियाँ आ सकती है। तो फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है और लो फ्लेम पर हमें इसे लगातार चलाते हुए कम से कम दो से तीन मिनट के लिए पका लेना है। तो देखिए मैंने बस दो मिनट के लिए पकाया है, ज़्यादा नहीं पकाया है। और आप देख सकते हैं इस तरीके की कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। अच्छा थिक हो चुका है। तो अब हमें इसे ठंडा कर लेना है और ठंडा होने के बाद इसे फ्रिज में रख देना है। तो देखिए मुझे फ्रिज में रखे हुए एक घंटा हो चुका है। एक घंटे तक मैंने इसे फ्रिज में रखा था और अब ये काफ़ी गाढ़ा हो चुका है और साथ में ही अच्छा ठंडा हो चुका है। तो इस तरीके की देखिए कंसिस्टेंसी हमें चाहिए, अच्छा गाढ़ा हो चुका है यहाँ पे हमारा कस्टर्ड।
इसके बाद हम एक मिक्सी ले लेंगे, इसमें हम डालेंगे जो हमने कस्टर्ड रेडी किया है उसे डाल देंगे। इसके बाद हमें इसमें डालना है अमूल फ्रेश क्रीम। तो आप जो है इसकी जगह मलाई का भी यूज़ कर सकते हैं, मलाई भी ऐड कर सकते हैं या व्हिप क्रीम का भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अभी इस वक्त जो है मैं यहाँ पे अमूल फ्रेश क्रीम का यूज़ कर रही हूँ। अमूल फ्रेश क्रीम का थिक पार्ट जो है, यानी गाढ़ा गाढ़ा पार्ट, वो हम इसमें डाल देंगे और जो भी पानी जैसा हिस्सा होता है वो मैं इसमें नहीं ऐड कर रही हूँ, आप चाहिए तो ऐड कर सकते हैं। तो ये हमने पूरी अमूल फ्रेश क्रीम जो है ऐड कर दी है। अब इसमें हम एक छोटा चम्मच डालेंगे वेनिला एसेंस, इससे जो है अच्छा फ्लेवर और टेस्ट जो है इन्हेंस हो जाएगा। लेकिन अगर आपको नहीं डालना है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये वेनिला फ्लेवर मैंने यूज़ किया है। इसके बाद हमें बस मिक्सी का ढक्कन लगा देना है और अब इसे हम पीसेंगे। तो ये तीनों चीज़ों को डालकर हमने रेडी कर लिया है। अब इसे पीस लेते हैं। तो इसे कैसे पीसना है मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले हम मिक्सी चालू करके कुछ सेकंड्स के लिए चलाएंगे। कुछ सेकंड्स चलने के बाद आपको लगे थोड़ा मिक्स हो गया है तो इसे रोक देना है, यानी बंद कर देना है। थोड़ी देर बाद फिर हमें दोबारा से चालू करना है और इसे चलाना है। तो इस तरीके से हम कम से कम चार से पाँच राउंड जो है चलाएंगे ताकि जो सारी चीज़ें हैं आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए, इसमें बिल्कुल भी लम्स ना रहे और एकदम स्मूथ सा ये हमारा जो मिक्स है वो तैयार हो जाए। तो देखिए मैंने यहाँ पे तकरीबन चार से पाँच बार चला लिया है और जब तक आपको चलाना है जब तक बिल्कुल स्मूथ सा मिक्स नहीं रेडी हो जाता। तो इसके बाद देखिए चार से पाँच बार चलाने के बाद अब आप देख सकते हैं, मैं इसकी कंसिस्टेंसी आपको दिखाती हूँ और आपको दिखाती हूँ कि ये कितना स्मूथ हो गया है। ये देखिए काफ़ी स्मूथ हो गया है, सारी चीज़ें जो है अच्छे से मिक्स हो गई है। अब हमें एक कंटेनर ले लेना है इस तरीके का। देखिए मेरे पास कंटेनर है, ये ऑलरेडी आइसक्रीम का ही है, तो यहाँ पे मैंने ये ले लिया है। आपके पास कोई भी इस तरीके की टिफ़िन हो या फिर कोई भी कंटेनर हो जिसमें आपको लगता है कि आप जमा सकते हैं, तो उसके अंदर ये मिक्स जो है वो पूरा पलट देना है। इसे डालने के बाद अब हमें एक प्लास्टिक ले लेनी है। आपके पास कोई भी प्लास्टिक है, आप दूध की भी प्लास्टिक जो है वो उसका भी यूज़ कर सकते हैं। दूध की जो थैली रहती है उसे भी आप कट करके इस तरीके से इसके सरफेस पर हमें पूरी सरफेस पर अच्छे से बिठा देना है। ये देखिए इस तरीके से चारों तरफ से हमें हल्का हल्का सा प्रेस करके पूरे सरफेस पर इसे बिठा देना है। ऊपर से यहाँ पे हमें प्लास्टिक जो है वो नहीं लगानी है। तो ये देखिए बस इस तरीके से हमें जो है ना प्लास्टिक को पूरे सरफेस पर लगाने के बाद इसे हम बंद करके अब हम रख देंगे इसे फ्रीज़र में। और फ्रीज़र में हमें रख देना है एटलीस्ट आठ से दस घंटे के लिए, यानी अगर आप रात को बनाएं तो रात को इसे रख दीजिए और पूरी रात के लिए छोड़ देना है और सुबह हमें इसे खोलना है। तो या तो फिर आप सुबह में बनाएंगे तो आप रात को इसे जो है खोल सकते हैं। तो एटलीस्ट हमें आठ से दस घंटे इसे रखना है ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए।
अब देखिए मुझे रखे हुए जो है आठ से दस घंटे हो चुके हैं और आप देख सकते हैं, ये देखिए हमारी आइसक्रीम जो है वो पूरी तरीके से सेट हो चुकी है, आप देख सकते हैं। तो अब हम चारों तरफ से जो है ना नॉर्मल पानी से ये बॉक्स को धो लेंगे। इससे क्या होगा कि आइसक्रीम जो है वो आसानी से निकल जाएगी। और धोने के बाद इसे हमें चारों तरफ से हल्का हल्का सा नाइफ़ से जो है ना कट कर देना है, कट लगा देना है, ताकि आइसक्रीम जो है वो बहुत ही आसानी से निकल जाए। तो मैंने चारों तरफ से कंटेनर को धोने के बाद अब जो है नाइफ़ से निशान लगा दिया है, इसे अब हम पलट लेंगे तो ये अब बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। ये देखिए, तो ये हमारी आइसक्रीम जो है निकल चुकी है, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से सेट हो चुकी है माशाल्लाह। आप ये देखिए कितनी ज़बरदस्त हमारी आइसक्रीम जो है वो सेट हो चुकी है। अब इसके ऊपर मैं कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल रही हूँ। मेरे पास काजू बादाम है इस वक्त, तो मैं काजू बादाम डाल रही हूँ। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट्स अवेलेबल हो आप वो डाल सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद अब ये देखिए आप फाइनल लुक कितनी ज़बरदस्त, बिल्कुल जिस तरीके से हम मार्केट से आइसक्रीम लाते हैं एग्जैक्ट वैसे ही टेस्ट होता है। बहुत टेस्टी ये आइसक्रीम बनकर तैयार होती है और घर पर बहुत ही आसानी से बन जाती है। अब इसे हम कट कर लेंगे और कट करने के बाद इसे हम सर्व करेंगे। तो आप इस अमेजिंग सी आइसक्रीम की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना, आप कभी रिग्रेट नहीं करेंगे क्योंकि ये इतनी टेस्टी बनती है। और रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मेरी सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।